हेलो स्टूडेंट्स, राजस्थान यूनिवर्सिटी के बीएससी पार्ट सेकंड में जूलॉजी के फर्स्ट पेपर में हम सेक्शन सी में इंसेक्ट्स या कीटों में पाए जाने वाले mouth parts या मुखांगों का अध्ययन करते हैं। कीटों में उनके भोजन की प्रकृति के आधार पर भिन्न-भिन्न प्रकार के mouth parts या मुखांग पाए जाते हैं, जैसे कि काटने और चबाने के लिए, फूलों का रस चूसने के लिए या ब्लड सकिंग करने के लिए, भेदन प्रकार के, स्पॉन्ज टाइप के। तो ये उनकी भोजन की प्रकृति के आधार पर जो mouth parts होते हैं कीटों में वो भिन्न-भिन्न प्रकार के हो जाते हैं। लेकिन जो कॉमन स्ट्रक्चर रहेगा इन सभी mouth parts में वो बेसिकली फाइव पार्ट्स होते हैं या पांच प्रकार के मुखांग होते हैं जो कि मॉडिफाई हो जाते हैं, परिवर्धित हो जाते हैं उनकी भोजन की प्रकृति के आधार पर, जैसे कि लेबियम और लेब्रम जो कि क्रमशः लोअर लिप और अपर लिप बनाते हैं, और मैंडिबल्स जो कि बाइटिंग का काम करेंगे, और फिर होती हैं मैक्सिली और हाइपोफैरिंक्स। तो ये मुख्य जो प्रकार होते हैं, मुखांग होते हैं और इनमें क्या-क्या विविधता पाई जाती है ये अब हम अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप, अर्थात काटने और चबाने वाले mouth parts किस प्रकार के होंगे। और इस प्रकार के mouth parts जो होते हैं वो मुख्य रूप से कॉकरोच में, ऑर्थ्रोपो, कॉकरोच में और जो बहुत ही वरेशियस फीडर होते हैं जैसे कि ग्रास हॉपर है, क्रिकेट्स हैं, है ना, और सिल्वर फिश है, टर्माइट्स हैं, जो कि बहुत ज़्यादा काटने या चबाने का कार्य करते हैं उनमें। और कुछ जो इंसेक्ट्स हैं उनके लार्वा जो कि बहुत वरेशियस फीडर होते हैं जैसे कि कैटरपिलर्स हैं, उन, उनके लार्वा में इस प्रकार के मुखांग पाए जाते हैं। तो बाइटिंग और जो chewing type of mouth parts हैं उनमें मुख्य रूप से लेब्रम जो होता है वो अपर लिप या ऊपरी ओष्ठ का निर्माण करता है। मैंडिबल जो होते हैं वो सिरेटेड होते हैं, अर्थात आरी के समान जो काइटिनाइज्ड स्ट्रक्चर है वो इस प्रकार से आरी के समान निकले रहते हैं। आगे चित्र में आपको मैं एक्सप्लेन करूंगी। और फिर मैक्सिली होते हैं जो कि दो पेयर होती हैं मैक्सिली, जिसमें कि फर्स्ट और सेकंड मैक्सिली, मैक्सिली जो है वो सेगमेंटेड भी होती हैं। और हाइपोफैरिंक्स जो होती है मुख्य रूप से ये टंग के समान या जिह्वा के समान कार्य करती है। तो अगर चित्र में मैं दिखाऊं, इस प्रकार के चित्र में आप ये देख सकते हैं कि बाइटिंग और chewing type of mouth parts जो होते हैं उसमें मुख्य रूप से ये पांच प्रकार के mouth parts पाए जाते हैं और इसमें चार दिखाई दे रहे हैं और फोर्थ टाइप होता है हाइपोफेरिंग्स। तो ये होता है लेबियल पैल्प और ये है लेब्रम, जो क्रमशः अपर और लोअर लिप का निर्माण, ऊपरी और निचले ओष्ठ का निर्माण करते हैं। साइड में भोजन को पकड़ने के लिए और सेंस करने के लिए ये मैक्सिला होते हैं, जिसमें कि ये सेगमेंटेड मैक्सिलरी पैल्प होती हैं, ये मैक्सिला है और जो कि काटने का मुख्य कार्य करते हैं ये दांतेदार जो काइटिनाइज्ड पार्ट काइटिनाइज्ड पार्ट होते हैं ये करते हैं, जो कि मैंडिबल्स का भाग होते हैं। और हाइपोफेरिंग्स एक तरह से जीवा का कार्य करती है, जो कि भोजन को अंदर की ओर निगलने या धकेलने में कार्य करती है। अब दूसरी प्रकार के जो मॉडिफिकेशन या प्रकार का मुखांग होते हैं वो होते हैं च्यूइंग और लैपिंग प्रकार के mouth parts, जो कि मुख्य रूप से पाए जाते हैं उन कीटों में जो कि भो, जिनका भोजन मुख्य रूप से परागकण या फूलों का रस होता है। और इसके साथ साथ ये वैक्स आदि का भी जो निर्माण करती हैं या उनको डिपॉजिट करने का कार्य करती हैं, जैसे कि हनी बी और वेस्प या ततैये। इनके जो mouth parts होंगे मुख्य रूप से उनमें होता है लेब्रम, एपिफेरिंग्स, मैंडिबल, मैक्सिली दो जोड़ी। इस चित्र में आप देख सकते हैं कि मैंडिबल्स आपको दिखाई दे रहे हैं, लेब्रम भी यहाँ पर उपस्थित है, लेकिन वो क्लाइपियस के नीचे छुप जाता है और ये मैक्सिलरी पैल्प होते हैं। यहाँ पर जो कि लेबियल पैल्प होते हैं या लेब्रम और लेबिया लेबियल पैल्प होते हैं, वो ग्लॉसा और पैराग्लॉसा जैसी ट्यूब या नलिका नुमा संरचना में परिवर्तित हो जाते हैं। अर्थात यहाँ पर भोजन को जो सक करने के लिए है वो उसमें परिवर्तित हो जाते हैं और जो नेक्टर है या फूलों का रस है उसको सक करने के लिए या चूसने के लिए जो ग्रसनी होती है, फेरिंग्स होती है, उससे एक पंपिंग एक्शन यानी कि सकिंग या चूषण प्रेशर लगता है और वो अंदर की ओर जो कि एक लॉन्गिट्यूडिनल ट्यूब बन गई है, एक लंबी ट्यूब बन जाती है लेबियल पैल्प की, उसके द्वारा अंदर की ओर उन्हें उसे सक कर लिया जाता है, चूस लिया जाता है। और जो मैंडिबल्स होते हैं उनका मुख्य कार्य एज यूजुअल भोजन को चबाने का होता है। तीसरे प्रकार के जो mouth parts होंगे ये होते हैं पियर्सिंग एंड सकिंग। पियर्स का अर्थ होता है छेदन करना या भेदन करना और उसके पश्चात सक करना, अर्थात जो कि हार्ड टिश्यूज़ हैं, पहले तो उनको पियर्स करना, भेदन करना सुई के समान, और फिर जैसे कि एनिमल बॉडी है तो ब्लड या प्लांट बॉडी है तो सैप या जो कोशिका रस है या जो जैसे तने या पत्तियों में जो सैप है, रस है, उसको ग्रहण कर लेना। इस प्रकार के जो mouth parts होते हैं मुख्य रूप से मॉस्किटो और जो बेड बग्स होते हैं जैसे कि खटमल आदि, एफिड्स, इनमें पाए जाते हैं। मुख्य रूप से जो पियर्सिंग और सकिंग है उनमें लेबियम, लेब्रम और एपिफेरिंग्स, मैंडिबल और मैक्सिली तथा हाइपोफेरिंग्स उपस्थित होते हैं। मॉस्किटो की अगर हम बात करें तो जो निडल है या सुई होती है जो कि पियर्सिंग का काम करती है, वो लेब्रम का मॉडिफिकेशन होती है। जैसे कि कॉकरोच में लेब्रम ने अपर लिप बनाया, यहाँ पर वो बना रही है, वो निडल या सुई में परिवर्तित हो जाता है और ये लेब्रम एपिफेरिंग्स के साथ में फ्यूज़ हो जाती है, तो हम इसे लेब्रम एपिफेरिंग्स भी कहते हैं। और इसके पश्चात मैंडिबल्स जो होते हैं वो मॉडिफाई हो जाते हैं, निडल लाइक जो स्टाइलेट्स होती हैं, और ग्रूव में या अंदर की ओर एक खांच बना लेते हैं। मेल मॉस्किटोज जो होते हैं उनमें मैंडिबल्स अनुपस्थित होते हैं और जो मैंडिबल्स होती हैं उनके जो किनारे होते हैं वो बिल्कुल आरी के समान या बिल्कुल पॉइंटेड होते हैं, पियर्सिंग होते हैं। इसके पश्चात ये ये चित्र इसमें आप देख सकते हैं कि ये ग्रूव बन गई है निडल के समान, और शेष ये जो स्टाइलेट्स आप देख सकते हैं, ये मैक्सिली है, ये मैंडिबल्स हैं। मैंडिबल्स यहाँ पर जो हैं ये लेब्रम, ये हाइपोफेरिंग्स। तो यहाँ पर मुख्य रूप से जो भोजन है वो पियर्स करने के बाद सकिंग करने के मुख्य रूप से काम में आता है। लेबियम जैसा कि आपको बताया कि एक ट्यूब में कन्वर्ट मॉडिफाई हो जाता है जिसे कि प्रोबोसिस कहा जाता है, और ये ब्लड या प्लांट जूस को सक करने के लिए उपयुक्त होते हैं। बच्चों एक एक लाइन मैं आपको रीड करके नहीं बताऊंगी क्योंकि स्लाइड्स बहुत ज़्यादा है। पीडीएफ फॉर्म में आपको ये उपलब्ध करा दिया जाएगा तो आप उनको कॉपी कर लेना। नेक्स्ट टाइप जो आती है sponging type of mouth parts. Sponging mouth parts जो होते हैं वो मुख्य रूप से तरल या अर्ध तरल भोजन जो होता है उसको सक करने के लिए होता है, जैसे कि हाउस फ्लाइज होती हैं, मधुमक्खी या अन्य प्रकार की जो मक्खियाँ होती हैं उनमें ये मुख्य रूप से पाए जाते हैं। तो यहाँ पर जो tip of the mouth parts होती है या लेबलम लेबेलम जो होता है वो एक स्पॉन्ज के समान संरचना में परिवर्तित हो जाता है, जो कि एक संकुचनशील या रिट्रैक्टाइल जिसे प्रोबोसिस कहेंगे। प्रोबोसिस का अर्थ होता है शुंड या अग्र फूला हुआ भाग जो कि लेबियम का परिवर्धित रूप है और इसके अंदर फिर ग्रूव बन जाती है, अर्थात एक नलिका या खांच बन जाती है जिसके द्वारा कि वो भोजन को तरल या अर्ध तरल रूप में अंदर की ओर सक करते हैं। क्योंकि यहाँ पर जो मुख्य रूप से भोजन का प्रकार तरल या सेमी लिक्विड है तो मैंडिबल्स यहाँ पर अनुपस्थित होते हैं क्योंकि यहाँ पर चूइंग या बाइटिंग का कार्य नहीं होता है। और मैक्सिली जो होते हैं वो आपस में फ्यूज़ होकर, समेकित होकर प्रोबोसिस के साथ में जुड़ जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर ये जो पार्ट है ये इसके साथ में जुड़ जाते हैं। नेक्स्ट ये जो प्रोबोसिस है उसके पार्ट्स बताए हुए हैं, तीन भाग होते हैं मुख्य रूप से, जो कि बिल्कुल बाहर की ओर निकला रहता है रोस्ट्रम, फिर हॉस्टेलम होता है और लैबेला। ये तीन पार्ट होते हैं जो कि प्रोबोसिस के होते हैं। इसके पश्चात आता है साइफनिंग, अर्थात ये जो mouth parts होते हैं ये मुख्य रूप से फूलों के रस आदि के लिए होते हैं, लेकिन इनमें मैंडिबल्स नहीं पाए जाते। पहले हमने देखा था कि चूषक प्रकार के थे, जैसे कि मॉस्किटो है, लेकिन उसमें मैंडिबल्स में स्टाइलेट उपस्थित था, लेकिन यहाँ पर मैंडिबल्स पूरी तरह से अनुपस्थित होते हैं क्योंकि ये मुख्य रूप से यहाँ पर कटिंग या पियर्सिंग का कार्य नहीं हो रहा है, ये सिर्फ सक करने का कार्य करते हैं, जैसे कि फ्रूट जूस है या जो फूलों का रस होता है, पराग रस होता है या नेक्टर जिसे हम कहते हैं, उन, उनको सक करने का कार्य करते हैं। और मुख्य रूप से लेपिडोप्टेरा जो वर्ग है उसके सदस्य, सदस्यों में साइफनिंग प्रकार के mouth parts पाए जाते हैं, जैसे कि बटरफ्लाई या मॉथ्स। तो इनमें क्योंकि भोजन को अंदर धकेलने का कार्य नहीं हो रहा, तरल रूप में भोजन को ग्रहण किया जा रहा है, तो एपिफेरिंग्स और हाइपोफेरिंग्स भी यहाँ पर अनुपस्थित होता है। और जो लेब्रम है वो मुख्य रूप से एक ट्रायंगुलर संरचना, एक त्रिकोणीय संरचना के रूप में क्लाइपियस का, जो कि हेड का अग्रभाग होता है, शीर्ष का अग्रभाग होता है, उसके साथ जुड़े रहते हैं। प्रोबोसिस या शुंड जो है वो बहुत अधिक विकसित हो जाता है और ये गैलिया और मैक्सिली का एक परिवर्धित रूप होता है। तथा जब जो कीट है, जैसे कि तितली है, वो भोजन ग्रहण नहीं कर रही है, तब प्रोबोसिस एक कॉइल्ड फॉर्म में एट रेस्ट, ये बिल्कुल कॉइल्ड फॉर्म में अंदर की ओर उपस्थित रहता है। और इसका जो एक्सटेंशन है या जो ये सीधा होता है, ये मुख्य रूप से प्रोबोसिस में ब्लड के सर्कुलेशन से ये एकदम से प्रेशर से सीधा हो जाता है और भोजन को सक करने का कार्य करता है। तो इस प्रकार से ये पांच प्रकार के mouth parts कीटों में पाए जाते हैं, जिनमें कि मुख्य रूप से होते हैं बाइटिंग और च्यूइंग टाइप, और शेष जितने भी हमने चारों प्रकार के मुखांग देखे वो बाइटिंग और च्यूइंग टाइप के ही परिवर्धित रूप होते हैं या उनमें उनका ही मॉडिफिकेशन है। तो बाइटिंग एंड च्यूइंग, पियर्सिंग है, biting and chewing and lapping है, साइफनिंग है, स्पॉन्जिंग है, ये जो हैं अलग-अलग प्रकार के mouth parts हैं जो कि कीटों में पाए जाते हैं। आप इनको नोट कर लेना, कॉपी डाउन कर लेना और डायग्राम्स को अच्छे से स्टडी कर लेना। Thank you and have a nice time.